बहासा को जानना अर्थात मोकब्यारी में इंडिच्मेंट हासिल करना है। इंग्लिस में तो वर्ड आज आपके सामने पर सुथ है। सबसे पहले हमें पहला वर्ड देखेंगे। किसी के विचारों में बहेद हो, व्यक्तियों की भीनता बतानी हो, या कि नी तो वसकों में अंतर बताना हो, तो डिफ्रेंज वर्ड यूज करते हो। मिनिंग है, the way in which two people or things are not like each other is called difference. इसका एक्जम्पल हम देखें, दो देशों के मर्द के सिच्छा ब्युस्ता में कोई खास अंतर नहीं है, के लिए difference का प्रयोग ऐसे किया जाएगा, there is no significant differences between the education system of the two countries. दूसरे वर्ट के लिए, किसी व्यक्ति या सक्षियत के प्रते सद्धावान होते हैं, या किसी के प्रते सम्मान प्रकट करना चाहते हैं, या your behavior shows that you respect somebody or something, तो English word deference यूज करते रहे हैं. कोई महिलार देश के रितिर वाजव सम्मान में पार्दल लेते हैं, तो इसका इंग्लिस देखेता, the woman wore wealth and deference to your customs of the country. इस चैनल को समार्था देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद और आभार, जुख के रितिर के रहें, जा बहुत बहा देने के बहुत आपका बहुत देखेता के बहुत देगा अबेदार की जूएग सम्मान इंग्लिसा नहीं, जहांवाद बहुत रहिता हैं, जुश खलिए बहुत रहाया ज़ुत जड़ुत बहुत पार्दलिस,